हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका ST campus में दोस्तों हमने growth and development chapter complete किया था अब उसी chapter से लेटी जो हमारे questions है exam में जो आए हुए questions है हम एक बार उन पर नज़र डालते हैं सो start कर तो अपना आज का पहला question विकास की दिसा सिर से पैर की ओर यथा अनुधैर्य धूरी में होती है यह डैस कहलाती है option a sephalocadual option b समीब से दूर option c kodocyphalic and option d is दूर से समीब दोस्तों अगर आप लोगों ने वीडियो देख रखी है तो आप इस question को easily बता सकते हैं कि इसका क्या answer होगा अगर आता है तो आप इसका question को जो है comment में लिख करके बता सकते हैं और comment में answer देने के लिए हमें live video की आऊ सकता नहीं होती आप वैसे भी हमें बता सकते हैं कि आपको जो है कितने answers आते हैं तुरंत वीडियो को रोग करके उसका नीचे comment में आंसर कर सकते हैं इसका answer है option a यानि दोस्तों यह सिफैलो कॉडल यह किसी फैलो कैड़ल इसको कुछ भी नाम से जाना जाता है इसको हिंदी में मस्तकोध मुखी कहा जाता आप बोलेंगे कि यह आपने हिंदी लिख रहा है यह हमने English को जो है स्यचों इसको नहीं कि यहां पे लिखा हुआ है कि इसी प्रकार से हिंदी में question पूछा चाह कोप्या शीनदी में कॉछ जाता है कि अगर इससे completely हिंदी में विकास की दिशा डैस है औप्शन ए सिफेलो काडल औप्शन भी प्रॉक्सिम और इस इन में से कोई नहीं दोस्तों इस प्रश्ण का आंसर है ऑप्शन डोसरी सब्सक्राइं उसका परेट ख्रम जोता है जिसको हम लोग भी बोलते हैं कि अंदर हमारा विकास यह दूर से स्वारी निकट से दूर की ओर होता है यहां पर पूछाए कि दिशा हमारी कौन सी है तो ए और बी दोनों ही तरीके से होगी आते हैं अपने निक्स्ट कोशन यानि कोशन नमबर त्री पर निम्दलिखित में से कौन सा होता है है जब परिपख्वत एवन अनुभाव के कारण मनुश्य में क्रमिक और प्रगतिशील परिवर्तन होते हैं तो यहां पर दो आए एक परिपक्वता और एक अनुभाव आपको मैंने यह बता चुकी हूं परिपक्वता और अनुभाव अगर आप सभी को आयाद होगा तो मैंने M और यहां पर L के बारे में आपको बताया था और बताया था D is equal to M into L यानि कि M का मतलब maturity बताया था जो कि परिपक्वता यह जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारी सोचने समझने की च्हमता बढ़ती जाती है जिसको परिपक्वता कहा जाता है और अनुभाव जो व्यक्ति अपने समाज से अनुभावों के द्वारा जो उस और अधीवन ना लिख अनुभाव लिखा जोकि एक्छुल में उसको उसी पॉम में ले सकते हैं यहां पर पूछा है कि परिपकवता और अनुभाव के करण मनुश्य का विकास होता है तो उसका विकास होता है इसका अनसर मैंने वैसे ही आपको बता दिया आते हम इसके next question इन में से कौन सी आयू परवर्ती बाले काल की स्रेणी में आती है दोस्तों परवर्ती का मतलब यहां पर लेटर चाइल्डूड से है यानि उत्तर बाले अवस्था से है और आपको मैंने वीडियो के इंदर पकाइदा एज सहित बताया है कि कौन सी हमारी अर्ली चैल्डूड पिरेड का एज है और कौन सा हमारा परवर्ती यानि की लेटर चैल्डूड की पिरेड का जो है तो लेटर चैल्डूड का जो हमारा आंसर है वह क्या होगा ऑप्शन नमबर बी यानि 6 से 12 वर्ष और बाकी सभी ऑप्शन इसके गलत होंगे आते हैं अपने लेक्श्ट कोश है हुआ है कि शिद्धान के बारे में मैंने आपको बताया है तो यहां पर है कोशन बढ़ते हैं किम समाप्त होने वाली प्रक्रिया है तो किससे संबंदित में आंता सम्भन का सिध्दान या प्रक्रिया का है कभी थोने वाले प्रक्रिया का सम्भन यहां पर विकास घर्ब्धार अजें नेकर जीवन के अंटिंचर्वी में तक हमारा विकास निरंतर होता चला सब्सक्राइब कर दोस्तों मैंने आपको जब उस वीडियो के अंदर पिछली वीडियो के इंदर बताया था कि इंसान क्रम में नहीं होता सभी व्यक्ति सब्सक्राइब करें कि इक ही सीक्विंच को फॉलो करते हैं और था अर्थात हरे रेक्षा रेक्षि पहले अपर इसी प्रकार जो है वो saura अवस्था अन्य अवस्थां में होता चला जाएगा यानि हरे एक व्यक्ति जो है उपने देश का हो चाहे किसी भी देश का हो सभी व्यक्ति एक क्रम को फॉलो करेंगे तो यह वाला तो इसमें तो अलग होते ही नहीं हैं बात करते हैं एक विकास की समानी शम्ता थो सब की अलग अलग होती है तो यह कि आप इसको ले सकते हैं वर्दीयम के सथ्धानतों में इतना जादा सथ उ tour सारी जाती है धी जाती है सब्सक्राइब यह कोई स्पीड कुछ और स्पीड होती है इस चीज में हम भिन होते हैं आते हैं थे next question कि और question number seven मानों विकास का कुछ विसेश सिधान्तों पर आधारित है निंदलिकित में से कौन सा मानों विकास का सिधान्त नहीं है option a सामाने से विसेश सिधान्तों अगर आपने प्रिवेस वीडियो देखी या नहीं देखी तो पहले देख करके आईए उसके बाद ही आपको इस वीडियो को देखने का फायदा होगा अन्यता फिर आप सर्फ इस वीडियो को देखेंगे तो इतना ज्यादा बेनिफिट नही दोस्तों मैंने आपको बताया था यहां पर प्रति वर्ति यानि कि हमारे विकास का जो सिधान्त है वह प्रति वर्ति यानि कि पलटता नहीं है एक वर जिसमें चले आते हैं दुबारा बैक उसे स्टेज में नहीं आ सकते हैं उसका आंसर क्या होगा option number B यानि प्रतिवर्ति का सिधान्त विकास का नहीं है आते हैं नेक्ष्ट कोशन यानि दिम्दलिकित में से कौन सा विकास का सिधान्त है बात करते हैं कोशन नमरे 8 के options की हमारे options है option A सभी की विकास तर समान नहीं होती यह बात बिल्कुल स מ׼त लिए सा नहीं होता option B सभी एक विकास नहीं करते हैं यह बात एक sicर जा Dick orton में विक्सित होते हैं यह बंभार प्रकृद से जने वाली प्रकृदर में नहीं है यह यह बिना आप्ष्टों में हमारा क्योंकि हमने बताया था कि विकास थे निरंतर होता है । ऐन्ट भीरück अनवाव्ठी संबाने हैं कि अविकास के स्वास्त इक tara दूसरे से प्रकते लिए सब्सक्ट सरीर के अंदर ही स्वास्त मस्तिस का निवास करता है या अगर सब्सक्राइब इसänderद के प्लेस्ट कर दो हमारा मांसिक विकास अच्छे से होगा तो यहीं चीज से हम बता सकते हैं कि विकास एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड है इसकोशन का आंसर जो है हमारा option number A होगा दोस्तों यह हमारे questions भी complete हो गए और हमारा growth and development का चैप्टर भी खतम हो गया इसे प्रकार हम आपके सामने और भी आपके श्लेवस से इसको लेकर के आते रहेंगे और उसके साथ questions को भी लेकर के आते रहेंगे आप इसी प्रकार हमारे videos को जो है देखते रहें और videos को like and चैनल को subscribe करते रहें धन्यवाद